नमस्कार प्यारे बच्चों, आइए सॉल्व करते हैं ग्यारहवीं कक्षा का history का पेपर, जो आपका अभी SET exam जुलाई 2024 का पेपर था। 40 अंकों का पेपर था ये। 10 प्रश्न इसमें एक एक मार्क्स के थे, तीन नंबर वाले इसके लगभग पाँच प्रश्न थे। उसके बाद आपके पास एक प्रश्न रिसोर्स बेस्ड था, यानी कि केस स्टडी में से। फिर आपके पास एक बड़ा प्रश्न था छः नंबर का, और फिर उसके बाद बेटे आपके पास मैप था पाँच नंबर का, वर्ल्ड मैप। और हम पहले भी इसके ऊपर काफ़ी डिस्कशन कर चुके हैं। छोटे क्वेश्चंस की वीडियो आप Playlist से ले सकते हैं, हमने सभी लेसन्स की तैयार करके पहले ही अपलोड की हुई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न था, सुमेरियन भाषा की लिपि कौन सी थी? कीलाक्षर। दूसरा है, मेसोपोटामिया डैश और डैश नदियों के बीच स्थित है, दजला और फ्रात। उसके बाद बेटा तीसरा प्रश्न है, रोम का प्रथम सम्राट कौन था? ऑगस्टस। चौथा प्रश्न है, प्रथम सम्राट ऑगस्टस ने सताईस ईस्वी पूर्व में जिस साम्राज्य की स्थापना की उसे क्या कहा जाता था? तो उसका अर्थ है, उसे कहा जाता था प्रिंसिपेट। और खुद को उसने क्या कहा? प्रिंसिप। और अपने स्थापित राज्य को क्या कहा? प्रिंसिपेट। और प्रिंसिप का अर्थ होता है प्रथम नागरिक। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन बेटे फिलिप्स है, मेसोपोटामिया की पहली ज्ञात भाषा सुमेरियन और लिपि किलाक्षर थी, ठीक है, या किलाकार भी कह सकते हैं। पेपायरस का पौधा डैश नदी के किनारे पैदा होता था, तो ये आएगा नील, और ये मिस्र में है। उसके बाद है रोम के किस शासक को प्रिंसिपेट, वैसे ये थोड़ा सा गलत है बेटा, प्रिंसिप आएगा। रोम के किस शासक को प्रिंसिप कहा जाता था? प्रिंसिपेट तो स्थापित राज्य था, तो प्रिंसिप कहा जाता था ऑगस्टस को। आ, उसके बाद है ऑगस्टस का पहला नाम या एक्चुअल नाम, असली नाम क्या था? ऑक्टेवियन। उसके बाद है शहरी जीवन की शुरुआत कहाँ से मानी जाती है? मेसोपोटामिया सभ्यता से। अब दो कथन हैं, रोम में दास प्रथा प्रचलित थी, ओके सही है। दासों की स्थिति बहुत दयनीय थी, ये भी ओके है। लेकिन आप क्योंकि लगाकर देखिए, क्या ये दोनों क्वेश्चन एक पॉइंट दूसरे की व्याख्या करता है? अगर हम कहें कि रोम में दास प्रथा प्रचलित थी क्योंकि दासों की स्थिति बहुत खराब थी, नहीं जुड़ते ना बेटा। दोनों सेंटेंस ठीक हैं बट आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है कि एक्सप्लेन करें एक दूसरे को, इसीलिए हम बी पॉइंट चुनेंगे। ए और आर यानी कि दोनों पॉइंट सही हैं बट आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, क्योंकि क्यों के लगाकर फिट नहीं बैठता।
उसके बाद आपके पास तीन तीन मार्क्स के प्रश्न हैं, पाँच प्रश्न हैं। हमने शॉर्ट में लिखे हैं ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाए। आपने भर भर के ज़रूर लिखना है ताकि आपको पूरे तीन अंक मिले। हमने सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए लिखा है कि इसमें लिखना क्या था। तो मेसोपोटामिया सभ्यता में लेखन पद्धति का विकास के चरण, देखिए पहले शुरुआत इसकी बत्तीस सौ ईस्वी पूर्व में सुमेर में होती है। मिट्टी की पट्टिकाओं पर लिखा जाता था जिसमें बैल, नाव, मछली आदि के जो निशान थे वो उकेरे जाते थे। उसके बाद तीन हजार ईस्वी पूर्व में पेपायरस के, जो कि नील नदी के नज़दीक पेड़ हैं पेपायरस के, उनके पत्तों पर लिखने का रिवाज शुरू हो जाता है और वो सरकंडे की कलम से लिखा जाता था। उसके बाद शुरू होती है कीलाकार लिपि का प्रयोग, जिसमें एक चिकनी मिट्टी की पट्टिकाएँ लेकर और उनके ऊपर खोद कर लिखा जाता था, जो सालों साल रिकॉर्ड के रूप में संभाल कर रखी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेसोपोटामिया के बारे में ओल्ड टेस्टामेंट में क्या लिखा है। देखिए जो मेसोपोटामिया का संबंध ना ईसाई धर्म से माना जाता है और ओल्ड टेस्टामेंट में कहानी का जिक्र आता है कि धरती पर जब जल प्लावन होना था तो ईश्वर ने तय किया कि पृथ्वी पर बचाया जाए, जीवों को, जंतुओं को बचाया जाए। तो उन्होंने एक नोआ नाम के आदमी को चुना पृथ्वी बचाने के लिए, जिसे, जिसने एक बहुत विशाल नाव बनाई, सभी जीव जंतुओं के जोड़ों को उसमें रखा। जब जल प्लावन आया और सब कुछ नष्ट हो गया, तब भी वो नाव बची रही, नाव में रखे हुए सभी जोड़े भी बचे रहे, जिससे आगे दुनिया की शुरुआत हो सकी। और इस कहानी को मेसोपोटामिया की परंपराओं में एक अलग ही नाम उतना पिस्टम नाम के करेक्टर के साथ जोड़ा जाता है। यानी कि मेसोपोटामिया के बारे में ओल्ड टेस्टामेंट में ये कहानी लिखी हुई है। उसके बाद है रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी का संकट क्या था। देखिए रोमन साम्राज्य को हम दो चरणों में बांटते हैं, दो काल में बांटते हैं, एक पूर्ववर्ती और एक परवर्ती। तीसरी शताब्दी से पहले का जो समय था उसे हम पूर्ववर्ती कहते हैं, बट जो तीसरी शताब्दी के बाद का समय है उसे परवर्ती। और जो तीसरी शताब्दी है अपने आप में घोर संकटों से भरी हुई थी, जिसने रोमन सभ्यता की अर्थव्यवस्था को, सामाजिक जीवन को, राजनीतिक जीवन को हिलाकर रख दिया था। हुआ क्या कि जर्मन मूल की अनेक जातियां, जैसे कि आ, ये फ्रैंक जनजातियां हैं, और इन जातियों ने क्या किया, आक्रमण किए। गोथ है, फ्रैंक है, वेंडल है, इन जनजातियों ने क्या किया, रोम पर बार बार आक्रमण करके इसकी स्थिति को खराब कर दिया। राजनीतिक दशा भी इतनी खराब थी कि सत्ता के लालच में आकर जो शासक थे वो एक दूसरे का कत्ल करने पे लगे हुए थे, उनको गद्दी से हटाने पर लगे हुए थे। मात्र सैंतालीस वर्षों में पच्चीस राजा गद्दी पर बैठे और उसी समय में भयानक अकाल और प्लेग फैले, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। इसीलिए रोमन साम्राज्य जो एक महान साम्राज्य था, महान संस्कृति का मालिक था, वो नष्ट हो गया। उसके बाद आने वाले शासकों ने उसे दोबारा से संभाला। उसके बाद है ऑगस्टस के काल को रोमन साम्राज्य का स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो सचमुच में एक महान शासक था। उसने जूलियस सीजर की हत्या के बाद जो अराजकता फैली उसे समाप्त किया और शांति स्थापित की। सीनेट के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किए, शक्तिशाली सेना का गठन किया और यातायात के साधनों का विकास किया ताकि अर्थव्यवस्था को मजबूत किया जा सके। उसके बाद है विश्व को मेसोपोटामिया ने क्या दिया? कालगणना के क्षेत्र में खगोल की जानकारी, नक्षत्रों की, ग्रहों की, इवन के सूर्य चंद्रमा के ग्रहण की जानकारी भी हमें वहीं से मिली है। अगर गणित की बात करें तो हमें वर्गमूल, चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र, इवन के गुणा और भाग, ये भी हमें वहीं से मिले हैं। और अगर हम भवन निर्माण में देखें कि हमें क्या मिला, तो हमें मिला वहाँ से मेहराब, क्योंकि मेसोपोटामिया में मेहराब का प्रयोग बहुत अच्छे ढंग से किया जाता था और जो मेहराब होती हैं ये दीवारों को और बिल्डिंग्स को मजबूती प्रदान करती हैं। तो ये कला भी हमने वहीं से सीखी। उसके बाद है आपके पास एक पूरा गद्यांश है, एक पैरा है जिसे पढ़कर आपने प्रश्नों के उत्तर देने हैं और ये रोमन सभ्यता के दासों की दयनीय स्थिति को दर्शाता है। इस पैरे को आप, वैसे बहुत आसान पैरा है, प्लस टू में बहुत मुश्किल पैरा आया था इसके मुकाबले, इसमें ही सारे आंसर बिल्कुल सामने लिखे हैं। फिर भी मैं यही कहूँगी आपको कि पहले आप पहरे से पहले प्रश्नों को कम से कम दो बार पढ़ें। क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चन आपके माइंड में छपेंगे। उसके बाद पहरा पढ़ना शुरू कीजिए, आपको सभी उत्तर अपने आप मिलने शुरू हो जाएंगे। ये ट्रिक है, काम आएगी बेटा। उसके बाद है रोमन कानून के अनुसार दासों को क्या माना जाता था? तो देखो ऊपर ही लिखा हुआ है, रोमन कानून के अनुसार दासों को संपत्ति माना जाता था। ये वाली लाइन इसमें आ जाएगी। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, दासों के द्वारा कौन से कार्य किए जाते थे? तो यहाँ पर भी दासों के द्वारा घरों में कृषि, सेना, खानों और अन्य प्रकार के कार्य वो किया करते थे। उसके बाद है तीसरा कि तिहत्तर ईस्वी में किसके नेतृत्व में दासों ने विरोध किया? तो इसका सही आंसर है स्पार्टकस। ये भी खुद एक दास थे और इसके नेतृत्व में दासों ने विरोध किया था। दास प्रथा किसके कारण कमजोर हुई? देखो लास्ट में है, प्रवर्ती काल में रोम के जमींदारों ने दासों पर धन खर्चना कम कर दिया, जिस कारण दास प्रथा धीरे धीरे कमजोर होती चली गई। It means के दासों की जिंदगी में सुधार आया, इसका मतलब ये है, ठीक है। उसके बाद है बेटा आपके पास बड़ा क्वेश्चन है, लॉन्ग एसे टाइप क्वेश्चन, छः नंबर का। मेसोपोटामिया सभ्यता के मारी नगर का वर्णन करें या लेखन पद्धति के विकास के विभिन्न चरण। हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं कि बत्तीस सौ ईस्वी में जो था पट्टिकाओं पर लिखने का और सुमेर में शुरुआत हुई, फिर तीन हजार में तीन हज़ार ईस्वी पूर्व में नील नदी के किनारे पेपायरस के पत्तों पर लिखने की शुरुआत हुई। फिर उसके बाद कीलाक्षर या कीलाकार लिपि का विकास हुआ। वह सभी चरण आ जाएँगे। और अगर हम मेसोपोटामिया के मारी नगर की बात करें तो यहाँ पर विभिन्न जाति के जो राजा थे, वो आए, जिसमें एमोराइट भी थे और और भी बहुत सारे राजे थे। लेकिन जो राजा बने, क्योंकि विभिन्न जाति के लोग आया जाया करते थे, उसमें से जो राजे बने वो एमोराइट समुदाय से संबंधित थे। और उनमें भी सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? जिमरिलिम। और उसने अपना राजमहल जो, क्योंकि बहुत फ़ेमस है, आपकी एनसीईआरटी की बुक में शामिल है, उसका महल 2.4 हेक्टेयर में फैला हुआ था 260 कमरे थे, उसका पूरा मैप भी दे रखा है उन्होंने। और ये एक प्रसिद्ध व्यापारिक नगर था, तुर्की, सीरिया, लेबनान, ईरान के साथ इनके अच्छे संबंध थे। और यहाँ से या व्यापार के लिए तो बहुत ही प्रसिद्ध था। यहाँ आने जाने वाले माल पर आधिकारिक जाँच होती थी और 10 प्रतिशत प्रभार वसूल किया जाता था, जो भी माल व्यापार के लिए आ रहा था या जा रहा था। यही इनकी समृद्धि का सबसे बड़ा कारण था। उसके बाद मैप है। एक्चुअली जो मैप इन्होंने दिया हुआ था वो काफ़ी कंप्रेस्ड साइज़ में था, तो हम उसको नहीं दिखा सकते थे, भरने में भी बहुत परेशानी थी। हमने अपने बच्चों को भी आ, अलग से मैप देकर उसी में उन्हें बोला है कि फिल करें, और उन्होंने अच्छे से फिल भी किए। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है। और ये बहुत अच्छी बात है कि हमने जो करवाए उसी में से ही आए। लाल सागर देखिए, यहाँ पर ये जो आपको नीले नीले रंग की लाइन दिख रही है ना, यही सारी लाल सागर है। उसके बाद भूमध्य सागर, लगभग जब भी हम रोमन सभ्यता पढ़नी शुरू करते हैं और मैप के जरिए पढ़ाते हैं तो सबसे पहले हम अपने मैप में रोमन जो भूमध्य सागर है, जो कि दिल है रोमन सभ्यता का, उसी को हम यहाँ पर ड्रॉ करते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी डंडी सी बनी हुई है, उसी में से ऊपरले पास से तो रोम है और उसी के बिल्कुल लास्ट में जाकर यहाँ पर हम थोड़ा इसको बड़ा करने की कोशिश भी करते हैं। यहीं पर इस डंडी के बिल्कुल लास्ट में आकर छोटा सा आपको सिसली भी नज़र आ जाएगा। और अगर हम कुस्तुनतुनिया की बात करें तो जो ये आपको सागर दिख रहा है और इधर भूमध्य सागर है, इनके बीच में बिल्कुल यहाँ पर जो है वो कुस्तुनतुनिया है। इसकी हेल्प से आप ये नक्शे की प्रैक्टिस कीजिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि फाइनल exam में भी आपको इन पांचों में से एक देखने को मिलेगा। और एटलीस्ट आप सीख गए कि रोम कहाँ था, सिसली कहाँ है, भूमध्य सागर कहाँ है, कुस्तुनतुनिया जिसके बारे में हम दसवीं से नौवीं से पढ़ते आ रहे हैं, वो मैप में देख लिया। और लाल सागर, भूमध्य सागर तो आपको शायद पहले भी पता होगा, लेकिन लाल सागर की प्रैक्टिस अब आपकी अच्छे से। अगर हमारे द्वारा किया गया ये प्रयास आपको पसंद आता है तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कोई भी क्वारी हो तो कमेंट करें और अपने क्लास के दूसरे बच्चों के साथ शेयर करें। Thank you, have a nice day. जय हिंद, जय हरियाणा।